वेल जैसे कि आपने स्टाइटल में पढ़े लिया होगा कि हम ता बैटमेन मुवी कर रिव्यू करने वाले हैं तो बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं यह मुवी कल यानि 4 मार्च 2022 को ठेटरों में रिलीज हो चुकी है और मैं इस मुवी के दोना ही वर्जन देखे हैं यानि इसका इंगलिस वर्जन भी और हिंदी वर्जन भी हाँ और जो इंगलिस वर्जन के कंपेर में इसका हिंदी वर्जन जो मैंने देखा है यानि इसकी हिंदी डबिंग मुवी के जो करे गई है वो बहुत बढ़िया करें गई है वैसे तो यह movie पिछली बैटमैन की movie उसे connected नहीं है अलगी universe में चल रही है movie पर अगर आपने पिछली बैटमैन की movie देखी नहीं है तो maybe आपको यह movie बोर लग सकती है starting के सीनों में और थोड़े mid के सीनों में जैसे हम सोच रहे थे कि इस मूवी में वाफी बढ़ी action scene, new effects का यूज और other lot of things हमें दिखाए जाएंगी तो मैं एक बात के लिए कर दूँ है एक realistic मूवी है जिसमें हमें बैटमैन का dark version देहने को मिलता है और इस बैटमैन की मूवी को फिली बैटमैन की मूवी से compare करूं तो यह मूवी उन सब सही different है और बात करूं इस मूवी के timeline की तो वह तीन घंटे के आसपास है और इस मूवी के storyline की बात करूं तो इस मूवी के starting के scene में हमें वही लगभग semi story दिखा जाती है जिसमें की बैटमैन क्राइम को रोपता है पर एक different चीज है इसमें बैटमैन का एक different look दिखाए गया है हमें और साथ इसमें बैटमैन हमें एक clue छोड़ता रहता है और बैटमैन भी एक detective की तरह इस मूवी में उसे track करता है और वह इस मूवी में इस track कैसे करता है फिर उसे पकड़ पाता है या नहीं वह तो आपको इस देखने के बाद पता चलेगा और इस मूवी में action scene की बात करता है तो जैसा कि वह उसे track करता रहता है तो उसी के बीच में इसमें action scene दिखाए गए हमें और जो यह total movie है इस movie के ज्यादे तर scene night में suit करे गए है आपको मुश्किल से दो या तीन scene ही आपको morning के देखने को मिलेंगे इस movie में एक तरीके से पूरा dark version दिखाया गया हमें Batman movie का और यह movie तीन गंटे की है तो आपको इस story थोड़ी slow-mo में चलती भी दिखाई देगी और हाँ इस mente mate scene ना के बराबर दिखाया गया हमें तो वैसे तो इस movie की story किसी और Batman की movie की story से connected नहीं है पर अगर आप पहले बार इस movie को देखने जा रहे हैं तो आप बोर तो जरूर होंगे बट हाँ इस movie के mid में थोड़े ज़्याद action scene include करे गया है तो उसमें आपको थोड़ा interest आ सकता है पर जो Batman fan हैं उनके लिए मैं कहना चाहूंगा कि यह एक best movie है और काफी realistic movie भी है तो अगर आप Batman के fan है और इस movie को देखने जाते हैं तो पैसा वसूल movie आपके लिए एक और तीन गंटे के बाद जब इस movie को देखने के बाद आपने के लेंगे तो आपके माइंड में Batman के एक नए interface set हो जायाएगा हाँ बस इसमें एक चीज ही मुझे अच्छी नहीं लगी जो कि इसकी timeline थी जो कि तीन गंटे की थी मेरे साब से ढ़ाई गंटे में भी movie complete हो सकती थी जिससकी story थोड़ी slomo में दिखाए गई वो थोड़ी fast होती जिससे की जो first bear कोई Batman की movie देखने जा रहा है उसे interesting लगती बट जो पहले Batman की movie देख चुके हैं उनके लिए थोड़ी boring हो जाती बट इस movie में एक बात कहने की है वो यह है कि इस movie में जितने भी character पिले करेंगे हैं उन्होंने काफी बढ़िया acting करिया है और खासकर इस movie में जो Batman का character पिले करा है Robert Patton ने क्योंकि movie की starting से वैसा ही same look और वैसे ही same expression last तक रखना कोई आम बात नहीं है तो total conclusion की बात करूं तो यह best action adventure crime based movie है तो I hope आपको review पसंद आयो और हाँ अगर आपको किसी और movie है फिर किसी और web series का review चाहिए तो comment box में बताना न भूले तो इस वीडियो में इतना है में मिलों आपको नहीं वीडियो में नहीं movie या फिर नहीं web series के review के साथ तक तक के लिए good bye